हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम Railway Group D में पूछे जा रहे लगातार इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में डिस्कस करेंगे, जो अक्सर Railway Group D की एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो दोस्तों आप बने रहिए हमारे साथ और वीडियो को like कर दें, चैनल को subscribe कर लें। चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं, तो ये है कि द्रव तापमापी की अपेक्षा, फर्स्ट क्वेश्चन दे रखा है कि द्रव तापमापी की अपेक्षा गैस तापमापी अधिक संवेदी होते हैं। ठीक है, द्रव तापमापी की अपेक्षा गैस तापमापी अधिक संवेदी होते हैं क्योंकि गैस, ऑप्शन दे रखा है, ऑप्शन ए है द्रव से हल्की होती है, ऑप्शन बी दे रखा है द्रव की अपेक्षा अधिक प्रसार करती है, ऑप्शन सी दे रखा है सरलता से प्राप्त की जा सकती है, और ऑप्शन डी दे रखा है अपनी अवस्था में आसानी से नहीं बदलती है। तो ये ऑप्शन है, इसका राइट आंसर क्या होगा? तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, द्रव्य की अपेक्षा अधिक प्रसार करती है। ठीक है, तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि ये हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है कि कोई पिंड ऊष्मा का सबसे अधिक अवशोषण करता है जब वह हो, जब वह क्या हो? ऑप्शन ए है काला और खुरदरा हो, ऑप्शन बी है काला और मिश्रण हो, ऑप्शन सी है सफ़ेद और खुरदरा हो, ऑप्शन डी है सफ़ेद और मिश्रण हो। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, काला और मिश्रण हो। कोई भी पिंड ऊष्मा का अधिक अवशोषण कब करता है? जब वह काला रंग हो। काला रंग होता है वो ऊष्मा का सबसे अधिक अवशोषण करता है। इसी कारण कोई भी का जीव देख लो, जैसे जानवर होते हैं, काले रंग के जानवर होते हैं उनको अधिक गर्मी लगती है, जबकि अलग रंग होता है दूसरे दूसरे रंग के जानवरों को कम गर्मी लगती है। तो काला रंग होता है वो ऊष्मा का सबसे अच्छा अवशोषक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तप्त जल के थैलों में जल का प्रयोग किया जाता है क्योंकि, क्यों किया जाता है तप्त जल के थैलों में जल का प्रयोग? तो हमारे ऑप्शन दे रखे हैं, ऑप्शन ए है जल सरलता से मिल जाता है, ऑप्शन बी है यह सस्ता है और हानिकारक नहीं है, और ऑप्शन सी दे रखा है इसकी विशिष्ट ऊष्मा अधिक है, ऑप्शन डी है जल को गर्म करना आसान है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, इसकी विशिष्ट ऊष्मा अधिक होती है, इस कारण तप्त जल के थैलों में जल का प्रयोग किया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
निम्नलिखित में प्रकाश का रंग किससे संबंधित है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एग्जाम के लिए, Group D की एग्जाम में यह आ सकता है क्वेश्चन। general science आपको पता है बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल रखती है Group D के अंदर। तो इसका हमारे ऑप्शन देखें, कोणांक, आवृत्ति, गुणवत्ता या वेग। इसका राइट आंसर क्या होगा? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, आवृत्ति। प्रकाश का रंग आवृत्ति से संबंधित होता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। प्रिज्म से गुजारने पर प्रकाश का कौन सा रंग सबसे अधिक विचलन दर्शाता है? ठीक है, आपने वर्ण विक्षेपण पढ़ा होगा, तो उसमें हम प्रकाश को प्रिज्म से गुजारते हैं, श्वेत प्रकाश को, और वह अपने सात रंगों में क्या होता है, बढ़ जाती है। तो इसमें कौन सा रंग होता है जिसका विचलन सबसे अधिक होता है? तो इसका राइट आंसर होगा बैंगनी रंग। बैंगनी रंग का विचलन सबसे अधिक होता है। और अगर आपको पूछ ले कि सबसे कम विचलन कौन से रंग का होता है, तो उसका राइट आंसर आएगा लाल, रेड। ठीक है, सबसे अधिक होता है बैंगनी का और सबसे कम होता है लाल का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्षा की बूंद का आकार गोलाकार किस कारण होता है? वर्षा की बूंद का आकार गोलाकार किस कारण होता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, कमेंट बॉक्स में लिख कर बताएं। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, पृष्ठ तनाव। पृष्ठ तनाव के कारण वर्षा के बूंद का आकार गोलाकार होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। विकृत विज्ञानी प्रयोगशालाओं में प्रयुक्त सूक्ष्मदर्शी कैसा प्रतिबिंब बनाता है? ये चार ऑप्शन है, इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना है। ठीक है, कि विकृत वैज्ञानिक प्रयोगशालाओं में प्रयुक्त सूक्ष्मदर्शी है वो कौन सा प्रतिबिंब बनाता है, इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तरनताल वास्तविक गहराई से कम गहरा दिखाई देता है, इसका कारण क्या है? तरनताल वास्तविक गहराई से कम गहरा दिखाई देता है, इसका कारण क्या है? ऑप्शन है अपवर्तन, प्रकाश का प्रकीर्णन, परावर्तन और व्यतिकरण। कौन सा राइट आंसर होगा इसका? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, अपवर्तन। अपवर्तन के कारण तरनताल वास्तविक गहराई से कम गहरा दिखाई देता है। ये ऑप्शन इसका ए राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दृष्टि के स्थायित्व का सिद्धांत किसके पीछे का सिद्धांत है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस बार ये पूछा जा सकता है कि दृष्टि के स्थायित्व का सिद्धांत किसके पीछे का सिद्धांत है। ऑप्शन है दूरबीन या सिनेमा या परिदर्शी या कैमरा। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, सिनेमा। दृष्टि का स्थायित्व सिद्धांत है, इसके पीछे किसके, किस, किसके पीछे का सिद्धांत है? ये कैमरे के पीछे का सिद्धांत है। और आज का लास्ट क्वेश्चन देखते हैं कि प्रकाश का वेग सबसे पहले किसने मापा था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। प्रकाश का वेग सबसे पहले किसने मापा था?
तो इसका राइट आंसर क्या होगा? रोमर। दोस्तों गैलीलियो थे, इन्होंने क्या क्या, क्या दिया था? गति के समीकरण दिए थे। और न्यूटन था, इन्होंने क्या दिया था? गति का नियम दिया था। गैलीलियो ने दिया था गति के समीकरण, न्यूटन ने दिया था गति का नियम, और रोमर ने प्रकाश का वेग मापा था। और आइंस्टीन ने इसने ई बराबर एम सी स्क्वायर, आपको पता है, ठीक है, ये सिद्धांत दिया था। दोस्तों आज की वीडियो आपको कैसी लगी? वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें और चैनल को subscribe करें। धन्यवाद।